Hello guys, welcome to my YouTube channel architect Arya. आज हम देखेंगे 12 फीट बाय 40 फीट का hospital plan. ये जो हमारा प्लान है इसमें वेंटिलेशन के लिए हमको सिर्फ फ्रंट साइड मिल रहा है और जो बाकी तीन साइड है हमारी वो क्लोज्ड है, यानी जो हमको फ्रंट एरिया है हमारा बस वही यहाँ पे रोड आएगा हमारा, ये ओपन एरिया है। ओके, तो गाइस इस प्लान में ये हमारा ग्राउंड फ्लोर है, इसमें मैंने ऐड किया है एक मेडिकल, एक हमारा डॉक्टर केबिन आ जाएगा और reception area, waiting area, bed area, storage, WC यानी वॉशरूम, स्टेयर्स, स्टेप्स आ जाएंगे, हमारी सीढ़ियाँ आ जाएंगी और OTS आ जाएगा। इतनी चीज़ें हमारी अटैच्ड हैं। ये जो प्लान मैंने बनाया है इसमें मैंने कलरिंग का यूज़ किया, आप देख सकते हैं हमारा ये ग्रीन कलर, पिंक कलर और ये ब्लू कलर, ये बेसिकली ये हमारे तीन कलर जो हमारे डिफाइन करते हैं, हमारा एरिया डिफाइन करते हैं। और जो हमारा ये लाइट ब्राउन कलर है हमारा ये डिफाइन करता है, हमारा फर्नीचर डिफाइन करता है। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा एंट्रेंस में हमारा ये मेडिकल दिया, आप देख सकते हैं ये मेडिकल का जो साइज है हमारा 7 फीट इंटू 10 फीट है, यानी यहाँ से यहाँ तक लेंथ इसका 7 फीट है और जो ब्रेथ है हमारा यहाँ से यहाँ तक ये 10 फीट है। सबसे पहले हम यहाँ 3 फीट का प्लेटफॉर्म लगा देंगे फुल लेंथ में, शटर ओपन करके सामने प्लेटफॉर्म आ जाएगा जिस पर आप मेडिसिन दे सकते हैं। इसके नीचे आपको स्टोरेज एरिया मिल जाएगा। उसके अंदर आप यहाँ पे कबर्ड लगा सकते हैं फुल लेंथ में दोनों साइड आपको। और यहाँ पे जो सामने रखेंगे आप यहाँ पे वापस से प्लेटफॉर्म लगाइए जो कि 3 फीट का रखिए, क्योंकि यहाँ पे हमारा ये विंडो प्रोवाइडेड है। विंडो इसलिए कि आप डॉक्टर के साथ यहाँ पे अटैच्ड रहें। अगर आपको कुछ भी आपको दवा प्रोवाइड करनी है मेडिकल वाले को डॉक्टर को या डॉक्टर वाले को मेडिकल को देना है तो यहाँ से वो पासिंग कर सकते हैं। ओके, उसके बाद ये 3 फीट का एंट्रेंस है हमारा, तो हमारा ये पैसेज हमारा 3 फीट का है। 3 फीट बाय लगभग हमारा ये 18 फीट का पैसेज है हमारा बड़ा सा। और विंडो प्रोवाइड करना है तो हम विंडो यहाँ पे एक डॉक्टर केबिन की भी प्रोवाइड कर सकते हैं। फिर यहाँ से हम एंटर करेंगे अंदर, तो सामने ही पैसेज के हमारी डायरेक्ट स्टेयर्स दी है, यानी ये हमारी सीढ़ियाँ जो कि हमारे ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे जाती है। ओके, तो गाइस ये हमारी डायरेक्ट स्ट्रेट फ्लाइट स्टेयर है, आप डायरेक्टली ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे चले जाएंगे, कोई टर्न इसके अंदर नहीं है। उसके बाद पैसेज से हम यहाँ पे स्टेयर से पहले हमारा यहाँ टर्न है। ओके, टर्न लेते ही हमारा बाजू में हमारा ये डोर दिया है, आप देख सकते हैं हमारा ये डोर दिया, इससे हम एंटर करते हैं डॉक्टर केबिन के अंदर। ओके, बेसिकली हमारा जो ये हमारा एरिया है वो डॉक्टर केबिन का है। इसका जो साइज है हमारा वो 7 फीट इंटू 8 फीट का है। जो लेंथ है हमारी वो 7 फीट की है और जो ब्रेथ है हमारा वो 8 फीट का है। आपको ये फर्नीचर अरेंजमेंट दिख रहा होगा। फर्नीचर अरेंजमेंट में मैंने बनाया जो बेसिक नीड्स होती है। सबसे पहले आपको डॉक्टर का टेबल चाहिए, तो हमारा ये 3 फीट इंटू 2 फीट का ये डॉक्टर टेबल हो जाएगा। ये डॉक्टर की चेयर हो जाएगी जो कि मैंने सर्कल से डिफाइन किया है, और ये 2 चेयर दी है, ये हमारा ये पेशेंट के लिए हो जाएगी। उसके बाद पेशेंट को आपको चेक करना है तो ये बेड आपकी प्रोवाइडेड है। ये हमारे 6 फीट की हमारी इसका लेंथ है और 2 फीट 6 इंच की इसकी ब्रेथ है।
तो जो बेड प्रोवाइडेड होती है हमारे डॉक्टर केबिन के अंदर वो हमारे इस कॉर्नर पे आ जाएगी और डॉक्टर टेबल यहाँ पे आ गया है और जो हमारा चेयर्स है वो यहाँ पे आ चुकी है। उसके बाद डॉक्टर केबिन के आप बाहर आए तो आप सामने देखिए हमारा ये रिसेप्शन एरिया दिया है, क्योंकि अगर यहाँ से आदमी आएगा पैसेज से अंदर तो आप यहाँ रिसेप्शन से आप तुरंत देख सकते हैं कि आदमी कौन एंटर कर रहा है, कौन डॉक्टर कैबिन में जा रहा है, कुछ भी, क्योंकि बेसिकली रिसेप्शन में जो बैठा होता है वही पूरा हैंडल करता है। तो रिसेप्शन का टेबल हमारा यहाँ पे ये आ जाएगा 3 फीट बाय 2 फीट का, उसके लिए यहाँ पे ये चेयर प्रोवाइडेड है। उसके बाद रिसेप्शन एरिया के बाजू में हमारा ये एल शेप में हमारा टेबल लगा है, ये हमारा वेटिंग एरिया है। यहाँ पे आप रिसेप्शन पे इंक्वायरी करके यहाँ पे वेटिंग एरिया पे वेट करिए डॉक्टर के लिए। ओके, तो एल शेप में हमने ये प्रोवाइड किया है वेटिंग एरिया। इसके आगे हम जाए तो हमारा आता है बेड एरिया। तो बेसिकली आपको यहाँ पे प्राइवेसी के लिए आप यहाँ पे पर्दा लगा सकते हैं या फिर जर्मन का जो फाइबर आता है पार्टीशन का, आप वो भी लगा सकते हैं। तो आप पर्दा लगाइए, वो बेटर होता है। उसके बाद हमारा बेड एरिया आता है, तो इस कॉर्नर में जो कि हमारा वेटिंग एरिया है उसके पीछे यहाँ पे ये प्रोवाइडेड है बेड एरिया। हमारा ये 6 फीट बाय 3 फीट का बड़ा सा बेड प्रोवाइडेड है, क्योंकि ये हमारा मूविंग स्पेस, आप यहाँ से आएंगे यहाँ मूव करेंगे, यहाँ से यहाँ मूव करेंगे, तो इस कॉर्नर में बेड प्रोवाइडेड है। उसके बाद लास्ट में हमारा ये जो आप देख सकते हैं ये हमारा है 7 फीट इंटू 1 फीट 6 इंच का ये बड़ा सा कबर्ड प्रोवाइडेड है, जो कि हमारा स्टोरेज के लिए है। अगर जो अंदर बेड एरिया में जो भी आपको यूजफुल है या फिर अलग से आपको और कुछ सामान रखना है तो उसके स्टोरेज के लिए यहाँ पे ये कबर्ड प्रोवाइडेड है। कबर्ड के बाजू में ये डोर आप देख सकते हैं, ये डोर है हमारा, ये जो डोर है हमारा वो एंटर करता है WC और बाथरूम के एरिया में। तो ये बेसिकली हमको इतना मिल जाता है 4 फीट इंटू 3 फीट का एरिया। आप छोटा सा यहाँ पे WC लगा सकते हैं और थोड़ा सा हमको ये वॉशरूम एरिया मिल जाएगा। और जो हमारा ये बेड एरिया है, हमारा ये वेटिंग एरिया, इसमें वेंटिलेशन के लिए हमको यहाँ पे बड़ा सा विंडो प्रोवाइडेड है। हमारा ये 4 फीट का विंडो है जो कि हमारा ओपन होता है OTS के अंदर। OTS जो होता है हमारा वो ओपन टू स्काई, यानी ये ऊपर तक ओपन होगा। तो कोई भी आपका जो वेंटिलेशन के लिए ये विंडो में जाएगा और ऊपर स्काई में चले जाएगा, तो आपको यहाँ वेंटिलेशन आराम से मिल जाएगा। और जो WC और बाथ एरिया है इसमें वेंटिलेशन के लिए ये विंडो यहाँ पे प्रोवाइडेड है हमारा, इसमें भी वेंटिलेशन आराम से मिल जाएगा। तो बेसिकली आपको बैक साइड जो है वो पूरा वेंटिलेशन मिल गया और जो फ्रंट है मेडिकल उसमें आपको वेंटिलेशन मिल गया है और ये विंडो प्रोवाइडेड है, इससे आपको डॉक्टर कैबिन में भी वेंटिलेशन मिल जाएगा। बेसिकली आप AC लगाएंगे या फिर नहीं लगाएंगे, फैन भी लगाएंगे तो आपको इतना यूजफुल रहेगा। और अगर आपको डॉक्टर कैबिन में और वेंटिलेशन के लिए चाहिए तो आप इस कॉर्नर, इस साइड जो हमारा है ये लेफ्ट साइड, यहाँ पे भी आप विंडो लगा सकते हैं। अभी इस वीडियो में मैंने इसका सिर्फ प्लान वीडियो समझाया है, इसके बाद मैं इसका 3D video भी बना दूंगा।
तो आप वो भी जाके देख लेना। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you guys for watching this video, thank you.